दोस्तों, कुछ ही दिनों पहले epfo ने pf अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक करना मैंडेटरी कर दिया था। उसके बाद से किसी भी तरह अपने pf अकाउंट से जुड़ा कोई भी काम ऑनलाइन आप pf अकाउंट में बिना आधार के लिंक कराए नहीं करा सकते हैं। आज की तारीख में लगभग सभी EPF मेंबर्स अपने pf अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक करा चुके हैं, पर बहुत सारे EPF मेंबर्स को pf अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक करने के बावजूद भी pf अकाउंट से जुड़ा कोई भी क्लेम ऑनलाइन नहीं कर पा रहे हैं, जैसे कि pf withdrawal, pf transfer. इतना ही नहीं, वो अपनी डेट ऑफ एग्जिट भी अपडेट नहीं कर पा रहे हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं जो आपको बताऊंगा वो हर एक EPF मेंबर्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप लोगों ने भी ये गलती कर दी तो आपका pf अकाउंट भी ब्लॉक कर दिया जाएगा और जब भी आप अपना pf अकाउंट से जुड़ा कोई भी क्लेम ऑनलाइन अप्लाई करने जाएंगे तो आप नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों ने भी ये गलती की है, जिस गलती को मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो आप लोगों को ये वीडियो एंड तक जरूर देखनी चाहिए। वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और प्रेस कीजिएगा बेल बटन को, ताकि फ्यूचर में जब भी मैं ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो डालूं तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। जब आप अपनी डेट ऑफ एग्जिट अपडेट करने के लिए अपने pf अकाउंट में लॉगिन करेंगे और क्लिक करेंगे मार्क एग्जिट पर, तो आप लोगों के pf अकाउंट में आधार कार्ड लिंक होने के बावजूद भी कुछ इस तरह से एक एरर आएगा, your Aadhaar is not verified, please seed your Aadhaar. जबकि आपका आधार कार्ड ऑलरेडी आपके pf अकाउंट में लिंक है। और अगर आप अपना pf withdrawal claim अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन सर्विसेज पर जाते हैं और क्लिक करते हैं क्लेम पर, तो आप लोगों को यहाँ पर भी कुछ इस तरह से एरर दिखाई देगा, Aadhaar is not authenticated from UIDAI। इसके अलावा अगर आप pf transfer करना चाहते हैं और उसके लिए ऑनलाइन सर्विसेज पर जाते हैं और ट्रांसफर रिक्वेस्ट को सेलेक्ट करते हैं, तो यहाँ पर भी आप देखेंगे आपको कुछ इस तरह से एक एरर दिखाई देगा, Aadhaar available against uan is not verified. दोस्तों, ये एरर क्यों आता है और किन EPF मेंबर्स को ये एरर आता है, चलिए फटाफट जान लेते हैं। जिन EPF मेंबर्स ने अपने pf अकाउंट में आधार कार्ड को लिंक तो करा लिया है, पर लिंक कराने के बाद अगर वो अपने आधार कार्ड में कोई करेक्शन कराते हैं, यानी कि आधार कार्ड की डिटेल्स में कोई बदलाव कराते हैं, तो उन EPF मेंबर्स को ये एरर आता है। इसका मतलब अगर आपने अपने आधार कार्ड में कोई करेक्शन कराई है तो सेम करेक्शन आपको pf अकाउंट में भी करा लेनी होगी, वरना आप लोगों को भी इस समस्या का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा और pf अकाउंट से जुड़ी ऐसी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अभी के लिए धन्यवाद, अगली वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.